तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इन्पोर्टेंस पॉइंट आपके साथ स्यार करूंगा कुछ इन्पोर्टेंस कमपणी के आपडेट ले क्या हूँ तो विडियो को लास्त तक जुरू देखेगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्रीम ने क्या तो जुरू कर लेज है इस कमपणी एक देखा जाए तो एक केमिकल सेक्टर से बिलोंग करते है और रुसरी बायाटेक का जो पार्फरमेंस है वो आज थोड़ा सा मतलब पॉजिटिव तो है थोड़ा सा अभी भी प्रेसराइज है क्योंकि केमिकल का जो पोड़क का जो डिमांड है मार्केड मे थोड़ा सा कम हुआ और जिसके चलते इस कमपणी को बढ़ थोड़ा सा प्रेसराइज है और अगर देखेंगे तो कमपणी का आरोसी आरोई में विक्नेस देखने को मिला अभी देखे पी रिस्यो तो ठीकी है उतना जादा हाई नहीं है अगर मैं प्रीवियस पीरिस्यो के compare करूं तो एक time company का P-Risio चला गया था एक 90 के आसपास 90 के आसपास और आज P-Risio का अपर 200 के आसपास तो current P-Risio और average P-Risio में फरक क्या है average P-Risio फियो नेकल का रहा है 50 के आसपास तो इसका मतलब company undervalued है तो इस बात को आपके याद रखना है उसके साथ साथ company का पर quarterly ज रखे फिर भी company profit को भी अच्छा का सा गेन किया तो आज तक कि यह highest profit है जब chemical sector correction mood में है chemical sector का demand कम हो रहा है तो उस टाइम में भी रूसरी बाइटेक्स continuously sales और profit को growth करते चले जा रहे हैं तो सोचिए जब chemical companies का demand फिर से बढ़ना start हो जाएगा मतलब जब you turn लेंगे तब इस company का growth कहा से कहा तक जाने का chances है आप सोचिए एक बार तो एक अलग level का या पर growth होने का chances है तो मैं जोरू कहूंगा इस company के पर focus रखे क्योंकि company में दम है management team बहुत strong है करजा एक दम zero रखा promoter के पास holdings भी अच्छा है income भी अच्छा का सा हो रहा ह और सबसे मज़दर बात है इस company का balance sheet में company के देखिए reserve लगा था बढ़ते चले गए अभी बहुत सरे लोगों का question है के सार इस company के उपर करजा की वितना जादा लिया तो पहले तो उतना करजा नहीं था माने लेता हो company का करजा बहुत काम है फिर भी जो 8 करोर का सपास 70 करोर का सपास करजा था बो 130 करोर की बना देखिए पहले आपको बता दू करजे के बारे में तो करजा देखिए long term short term दोनों के लिया गया 133 करोर 102 करोर और करजा किसली लिया गया बो में आपको बता दू देखिए company का trade बेबल में 219 करोर के आसपास trade बेबल करना पड़ेगा उस total जो trade बेबल है 200 करोर तो at least 600 करोर के आसपास total company के हाथ में पैसा होना चाहिए कि सही में है देखिए company के हाथ में 117 करोर के आसपास है तो company का total requirement है 600 करोर के आसपास तो वो requirement फूलफिल नहीं हो रहा है तो जिसके चलते है company के पूर एक अच्छा गासा growth आने का chances दीखेगा त आप समझ रहे इस सारे बातों को कि ए company कि इस तरीके से अभी काम कर रहा है तो अभी एक बात में बता दू इस company के उपर focus रखी है कि कि company में दम है management के साथ-साथ investor भी इस company के उपर निवेस रख करके है तो कुछ ना कुछ बड़ा होने का chances भी देखने को मिल सकता है इसलिए लास्ट कुछ फ्यूडेस का इसका delivery का percentage दिखा दू तो एक average level का delivery आपको देखने को मिलेगा वो कितना है करीबन 30-40% की इस तरीके से average level का delivery आपको देखने को मिले अभी चार्ट पर निक से इस साबसा बात करू तो company के पर एक क्या बना solder उसके बाद एक head बनने जा रहा है उसके बाद एक solder kade होगा तो solder cum head cum solder बनने जा रहा है तो इस solder complete होंगे तभी ऐक अच्छा कासा fade بن पाएगा तो यहाँ अब इमें एक चीज बता दू के solder cum head कम स्क्षोर्डर बनने जा रहा है तो जब तक इस तरह से पैटर्ण जों केरन न हो तब तक कोई टेड मतले मा लेना क्योंकि इस तरह से पैटर्ण कंपिट होने के बाद ही एक अच्छा खासा टेड मिल सकता है और उससे पहले अगर टेड लेंगे कोई बच्चे भी टेड ले सकता है मगर आपको confirmation चाहिए कि हाँ टेड बना है तो ही मैं टेल लूँगा तो उस तरीके से confirmation के लिए वेट करिए बाकी आपके करा है इस company को बहुत जुरूरी comments करना क्योंकि मैं हमेशा मेरे खुद की opinion की इसाफ से मेरे खुद की टेड की इसाफ से बातचीत करता हूँ अगर आप काम करना चाते है तो प्लीज एक बार खुद की research की इसाफ से काम करिए क्योंकि blindly किसी के उपर निवेस करना बहुत बड़ा गलती होगा तो next year company उसके नामे लक्समी औरगनी और एक chemical company है तो 1989 में company start हुआ था और company specialty chemicals के उपर काम करते है और जिस company जिस product के demand अभी market में बहुत बूरी तरीके से खराव हो चुके है specialty chemicals के demand काम हुआ है और आप देखेंगे तो market cap सादाजाद 600 क्रोड के आसपास है company का ROC, ROE दोनों ही ठीक देखने को मिले और company का P275 के आसपास है book value company का करीबन 50 के आसपास है तो company's के उपर as a data's day ना के बराबर है और annual income जो है 125 करोड के आसपास देखने को मिला तो company के उपर एक अच्छा खासा growth देखने को मिल सकता है क्योंकि company अभी फिलाल के लिए situation है वो पुरा के पुरा sector में खराबी है तो उसलिए company का sales में थोड़ा सा weakness है देखिए आप कहाएंगे sir year of year basis में तो ठीक टाक है sales देखिए हमेसा दो चीज़ों को estimate किया जाता है एक year of year basis एक quarter of quarter basis तो year of year basis में जो estimate है वो तो ठीक ठाक है मगर estimate उतना ज़्यदा बड़ा नहीं उगर quarter of quarter basis को company estimate को beat नहीं कर पाए इसका मतलब quarter of quarter basis में company का growth यहापे कम हुआ क्यों कम हुआ मैं पहले बोल चुका हूँ कि market में chemical का demand कम हुआ जिसके चलते हैं इसका sales भी कम हुआ अभी देखिए इस situation के हिसाब से company के उपर जो investor है तो investor देखिए promoter के बाद F.S.D.S. public के हिसाब से देखू तो promoter के बाद आपको सबसे ज़्यदा public के पास holding दिखेगा और institution के पास उतना ज़्यदा holdings नहीं है क्योंकि कि company बहुत चोटा है तो उस basis में देखा है तो company में growth होने का chances तो है मगर आभी फिलाल के लिए company के उपर प्रेसराइज है तो इसलिए लोग इस मतले institution इस company के उपर निवेस उतना भरोसा करके नहीं कर रहा है इस company के जो technically chat patterns बना बो मैं आपके साथ share करूँ तो देखिए आप एक क्या बना solder उसके बाद एक head बना उसके बाद देखिए एक integer कर रहा हूँ फिर से एक solder kate करेगा इस तरह के से pattern compete होगा तो एक बड़ा धामका हो सकते है कि company के जो higher level है बहुत उपर है इसका मतलब company एक top level के नीचे trade बनेगा तो higher chances से वो target को भी achieve कर सकते है तो फिलाल के लिए इस company के उपर कोई भी trade नहीं है मैं कोई भी trade अभी तक नहीं लिया जब trade बनेगा मैं आपके साथ जूरू सियर करूँगा मगर यहाँ पर एक trade में ढून रहा था यहाँ पर एक range trade मतलब यहाँ पर देख सकते है continuously buying candle, buying candle, buying candle बना था और मैं top level से down level तक marking किया और मुझे 19.69% का मिला तो देखिए मैं rules को follow करता हूँ अगर यहाँ पर मुझे 20% target मिलता मतलब 20% का target मिलता तो जुरूर यहाँ पर जब touch किया था तो मैं anti लेता और यहाँ इस level तक target होता तो देखिए कभी-कभी rules को follow करके चलना पड़ता है आप कहेंगे sir 0.5% के आसपासी तो target नहीं हुआ तो मतलब range नहीं बना तो क्या anti नहीं लेना चाहिए देखिए rules is rules तो देखिए आप कहेंगे sir यहाँ से anti लेने के बाद यहाँ पर अगर target हो जाए हो भी तो सकता है ना देखिए कुछ भी हो सकते है कोई बात नहीं आप इस तरीके से trade आपके opinion के साब से ले सकते है मगर मैं rules को follow करता हूँ मैं कभी भी rules के हिसाब से अगर anti ना बने 1% 2% भी 0.2% भी अगर कम पड़े तो भी मैं टेट नहीं लोगा यह मेरा range था 20% के उपर तो यहाँ पर 20% नहीं बना तो यह range जो buying range बना था 20% नहीं बना तो इसलिए मैं trade नहीं लोगा तो मैं एक बार आपको बता दू आपको इस तरीके से जब भी अप trade ढूनेंगे तो आपको दो चीज़े को ध्यान रखना है 20% के उपर होना चाहिए दूसरी बाद 200 days EMA के नीचे trade बनना चाहिए तभी आपको trade मिलेगा और आपको करना क्या है दोनों लेबल को मार्किंग करना है जब भी नीचे आएगा यहापर रिटेस्ट करेगा तो anti होगा और आपर साइड में target होगा तो मैं trade यहापर नहीं लिया किके मैं follow जूरू करने वाला था मगर मैंने यहापर 20% नहीं दिखा तो इसने trade नहीं लिया तो आप किस तरिके से rules को follow करके काम करते है जूरू comments करना तो next company उसका नामे Tata Technologies Limited लेकि Tata Technologies Limited जो कुछी दिनों पहले इसका IP आ था और इसका IP में एक धमा का performance मिला almost जितने सर इंवेस्टर है उसको 1.5 गुना आपको return मिल चुके है IP में listing में तो IP listing होने के बाद भी next day में भी अच्छा कासा धमा का हुआ था उसके बाद देखिए किस तरिके से correction हुआ अब ध्यान से देखिएगा कि company के उपर एक big journey हुआ opening में और उसके बाद देखिए next day में ही एक big crash देखने का मिला अभी देखिए कि range के उपर company trade कर रहा है एकी range के उपर company आगे पिछे हो रहा है तो देखिए कभी-कभी ऐसे होता क्या है कि जब लोग NT करकर रखे जो लोग IPO मिला जो लोग IPO के बाद भी निवेस किये तो बो लोग तो निकलने के लिए त्यारी कर रहा है वो exit करेंगे तो इसलिए exit हुआ तो बहुत बड़ा crash हो चुके है ऐसे नहीं के company के उपर कुछ big negativity आ चुके है ऐसे कोई भी बात नहीं है company के उपर जो business model से वो बहुत strong के हिसाफ से देखना को मिला और आप सभी जानते Tata Group के company है और इसके उपर जो हाथ है जो बड़े investor अगर मैं investor के बारे में बात करूती है आप इस side आपको investor ना दिखे चलो मैं एक बार आपको दिखा भी देता हूँ अगर दिख गया तो अभी तेक data available नहीं है छोड़ दीजे इसको तो जो delivery का percentage है इस company के उपर देखे 17 लेवल का delivery का percentage देखने को मिला है जितने तिनों में निस्टिंग भात अब से लेकर company के उपर अच्छा कासा delivery का percentage देखने को मिले और company के उपर performance किस तरह किसे है अगर company के ROC आरी दिखा दू तो बहुत based है और company के income भी अच्छा कासा हो रहा है promoter के बास holdings भी अच्छा कासा है और company का peer issue बहुत high हो चुके है इसका मतलब valuation बहुत high है peer issue देखाए तो बहुत top level में पहुँच चुके है और company का current peer issue और company के industry peer issue दोनों से same to same देखने को मिले company का quarterly result के बारे बात करूँ तो sales में लगातर मतलब बढ़ता हो देखने को मिले sales और expense company control में रखे और उस basis में company का net profit 260 करोड से 350 करोड तक बन चुके है तो इसका मतलब company का net profit भी ठीक ठाक देखने को मिले तो इस company के बहुत अच्छा कासा देखने को मिले तो इस company के उपर यही plus point है और मैं पहले बोल चेको Tata Technology Services जो company है जो Tata Motors के उपर ही dependent है कुछ अलग company इसके उपर भी काम करते है यह totally technology basis company है और Tata Motors के उपर ही ज़्यादा स्यादा काम करते है तो यह एक बड़ा weakness point भी है क्योंकि Tata Motors का अगर correction होगा तो इस company का भी correction देखने को मिल जाएगा बाकी आप इस company के उपर क्या रखे है जो रूप comments करके बताना तो next जो company है उसके बारे में चर्चा करूँ उसका नाब है KLRF तो KLRF जिसको आप कोविल पत्ती लक्समी रोलर आप देख सकते हैं फ्लोर मिल्स लिमिटेड तो इस company के बारे में बात करूँ तो company बहुत छोड़ा company है एक nanocap type company है तो please इस तरीके से company के उपर निवेस करने से पहले चार-चार बास सोच लेना मेरे पास इस company के कोई भी सेदरी नहीं है और मैं कभी भी इस तरीके से company के उपर निवेस भी नहीं करता हूँ और तो यहाँ पर question आएगा sir तो आप इस वीडियो को क्यों लेकिया है क्योंकि बहुत सर दोस्त कमेंट करते रहते है कि sir किसी भी company इसके उपर अगर bonus split के कोई आपडेट है तो मुझे जोरू comments करिए मतलब जोरू भीडियो के साथ share करिए तो इसलिए मैं इस आपडेट आपके साथ share कर हो buy करना sell करना आपके हाथ में होगा तो company क्या देने वाल है debident तो company 2 रुपया करके debident देने वाल है और वह भी 20 तरिक मिलेगा तो extra benefit पाने के लिए इस company के वह study करिए उसके बाद काम करिए तो वीडियो में जानकारी अच्छा मिले तो please like करना दोस्तों के साथ भी share करना मिलते नेक्स वीडियो में तब तक के लिए धन्यबाल